कर्म ही पूजा है। शिक्षा प्रेरित कहानी। ये वाक्य कई ज़रूरी जगहों पर लिखा होता है। रेलवे स्टेशनों पर, आम दफ्तरों में लिखा होता है। कर्म करना इंसान का पहला धर्म है। कई लोग कर्म को भाग्य रेखा मानते हैं, वो कर्म दूसरा है। ये कर्म गीता वाला कर्म है। गीता में लिखा है, कर्म ही श्रेष्ठ है, कर्म कर, फल की इच्छा मत कर। कबीर ने अपनी वाणी में कर्म योग पर ही अपना तक दिया है। जो आदमी स्टेशन की ओर चल देता है उसको तो गाड़ी मिल सकती है, जो चला ही नहीं उसको तो मिल ही नहीं सकती। आइए समाज का भी यही नियम है। कर्म करना इंसान का पहला लक्ष्य होता है। तकरीबन सब धर्म कर्म की व्याख्या करते हैं, अपना अपना ढंग है। आज तो विज्ञान का युग है, करने को ही कर्म कहते हैं। कहीं पर दुनिया में ऐसा नहीं लिखा है कि भाग्य के भरोसे रहो। कर्म करने से बड़ा आनंद मिलता है। दिशा सही हो तो और भी आनंद आता है। कर्म करने का तरीका भी होता है। कर्म करने से पहला ज्ञान का होना ज़रूरी है, फिर उसको मानना ज़रूरी होता है, फिर करना ज़रूरी होता है। कर्म तो सभी करते हैं। कर्म अगर ज्ञान को जानकार किया जाए तो बहुत तरक्की होती है। कई लोग कर्म तो करते हैं मगर कभी-कभी दिशाहीन हो जाते हैं। उनका कर्म ज़्यादा सफल नहीं होता। पक्के इरादे से किया कर्म ही ज़्यादा कारगर होता है। कई लोगों की शिकायत रहती है कि हम कर्म तो करते हैं मगर कामयाबी नहीं मिलती। उनकी दिशा में कोई खराबी ज़रूर होगी। सबको अच्छा गुरु मिलना आसान काम नहीं है। सुखी रहने के लिए अच्छे गुरु की तलाश ज़रूरी है। ऐसा ही नियम है। अच्छा साहित्य भी काम आता है। आप हमारे चैनल wani voice को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।